बलिया में वाइरल बुखार से पीडित मरीजों की संख्या बढ़ती जा रही है वाइरल बुखार में तेज बुखार के साथ ही शरीर दर्द और सर्दी खांसी जैसे लक्षन देखे जा रहे हैं सरकारी अस्पतालों से लेकर प्राइवेट चिकित सालेओं में मरीजों की भीड लगतार बढ़ती जा रही है बलिया जिला चिकित साले के CMS डॉक्टर वीपी सिंग का कहना है कि मौसम में बदलाओ से शरीर की परतिरोधक्षमता कम हो जाती है प्रति दिन 100 से अधिक मरीज आ रहे हैं कुछ मरीजों का प्लेटलेट्स भी कम हो रहा है ऐसे में चिकित सक्य परामर्श के आधार पर ही दवा लेने की उन्होंने सलाह दी इसमें मौसम परिवर्तन सिग्र हो रहा है जैसे कभी वर्सात का मौसम हो जा रहा है फिर कभी गर्मी होने लग रही है तो जो मौसम परिवर्तन होता है तो वारिल फीवर के केसेज बढ़ जाते है इसमें अस्पिताल में करीब 1200-1500 की उपी डिचल रही है इसमें करीब 10% पर जुकत करा दिसके लिए मुख्या है लिए रूवीयों को उसला देते हैं कि किसी प्रसिक्षित सक्षे अपना इलाज अपने मन से इलाज मत कराएं जोलग शाप डैक्टों से इस्ति खराब होने के अउस्तार रहती है इसमें प्लेटलिक्स भी कम हो जा रहा है इसके लिए प्लेटलिक्स चढ़ाने की विजोड करती है इसे में हम उड़ाया देंगे कि घर से बाहर की बनी चीजों का प्रियोग करें इसलिए कि जो है इंफेक्शन के खत्रा रहता है और उसमें बाहर का चीज खाने से डार्या इतात कर भी प्रकूब बढ़ जाता है